एंटी करप्शन विभाग द्वारा सावनेर नगर पालिका के प्रधानमंत्री आवास योजना के अभियंता नितिन मदनकर nagpur को तीस हजार रुपए रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों पकड़े जाने से हड़कंप मचने के साथ ही नगर परिषद कार्यालय में दहशत का वातावरण निर्माण हो गया है। प्राप्त जानकारी के अनुसार प्रधानमंत्री घरकुल योजना मंजूर कराने हेतु छिंदवाड़ा रोड सावनेर निवासी अब्दुल मोहम्मद शेख को अभियंता नितिन मदन ने चालीस हजार रुपए की रिश्वत की मांग की, जिसके चलते पहली किस्त दस हजार रुपए देकर मामला सेट किया गया तथा बकाया तीस हजार रुपए आज तेईस मार्च दो हज़ार तेईस को देना तय हुआ, जिसकी खबर अब्दुल मोहम्मद शेख ने एंटी करप्शन विभाग nagpur को सूचना कर जानकारी दी, जिसके तहत पैसे देने हेतु अब्दुल मोहम्मद को छिंदवाड़ा रोड स्थित शिवाजी चौक बुलाया गया। अभियंता नितिन मदकर ने अपने साथी विकास राउत रेलवे स्टेशन सावनेर निवासी द्वारा तीस हजार रुपए की रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार किया। बता दें कि अभी कुछ ही दिन पहले भी नगर परिषदों में ऐसी ही कार्रवाई होकर सावनेर नगर परिषद की बता दें कि अभी कुछ दिन पहले ही नगर परिषद में ऐसी ही कार्रवाई होकर सावनेर नगर परिषद की किरकिरी हुई थी, जिससे सबक लेने की बजाय प्रधानमंत्री आवास योजना के अभियंता घरकुल योजना के लिए लाभार्थियों से रिश्वत की मांग करते थे, जिसका अंजाम उन्हें आज भुगतना पड़ा। पिछले पंद्रह दिनों में घटित दूसरी घटना के एक और नगर परिषद कार्यालय अगला विकेट किसका की चर्चाओं का बाजार गर्म है। प्रधानमंत्री आवास योजना के अभियंता को रंगेहात पकड़कर आगे की जांच हेतु नगर परिषद कार्यालय सावनेर लाया गया है तथा करीब घंटा भर की कार्रवाई के बाद रिश्वतखोर अभियंता को सावनेर थाने ले जाने हेतु बाहर लाते ही उक्त घटना की जानकारी संकलन हेतु उपस्थित पत्रकार तथा सोशल मीडिया के प्रतिनिधियों के छायाचित्र तथा वीडियो बनाते देख एंटी करप्शन के एक महिला अधिकारी ने अभद्र भाषा का प्रयोग करने से पत्रकार तथा अधिकारी कर्मियों से बहस होकर माहौल गर्म होने लगा, जिससे वरिष्ठ पत्रकार तथा एंटी करप्शन विभाग के अधिकारियों ने मध्यस्थता कर उक्त अधिकारी क्षमा मांगने पर मामला शांत हुआ।
अ, घरकुल केस में के अ, मतलब पैसे देंगे तब काम होगा।
अच्छा।
चालीस हज़ार चालीस पहले दस दिए थे और अभी आज तीस दिए, पकड़ा है।
पकड़ा गया। हाँ। पकड़ा है, चलो ठीक।
अब्दुल मोहम्मद शेख, सावनेर, छिंदवाड़ा रोड, बबन उल्ले के घर पे। अरे बापा, कहीं चप्पल घिस गई।
INBCN NEWS के लिए संवाददाता किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।